रिमझिम रिमझिम बारिश हो रही थी और मैं खड़ी होकर इंजॉय कर रही थी। इतने में पति बाबू की आवाज़ आई कि कुछ चटपटा बना दो, बारिश आ रही है और इस बारिश में चटपटा खाने का बहुत मन कर रहा है। मैंने कहा ठीक है। घर में देखा तो एक छोटी सी आलू थी और मक्का रखा हुआ था, तो मैंने सोचा इसी से कुछ स्पेशल बनाती हूँ। तो आलू को और मक्के को छील लिया और उसके बाद इसे छील कर मैं हाथों से इस तरीके से निकालने की कोशिश कर रही थी, पर निकल नहीं रहा था। बहुत ही नॉर्मल हम हर हमेशा मक्का छीलने के लिए ये तरीका ज़रूर अपनाते, पर ये बहुत ही सॉफ्ट है तो निकल नहीं रहा था। तो मैंने सोचा क्यों ना एकदम आसान तरीका आप लोगों के साथ शेयर करूँ। फिर मैंने मक्के को तोड़कर ट्राई किया कि निकल जाए ऐसे ही, पर मक्के के दाने तो निकल नहीं रहे थे। एक मैं गजब सा तरीका बताऊंगी जिससे मक्के के दाने आसानी से आप लोग निकाल सकते हैं। पर उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, जिससे कि मुझे मोटिवेशन मिले नई नई रेसिपी आपके साथ शेयर करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने सबसे आसान तरीके से चाकू से इस तरह से मक्के को निकाल लिया। बहुत ही आसान सा तरीका है। अगर मक्के की कोई रेसिपी बनानी है तो इस तरीके से आप मक्के को आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये बहुत ही बेस्ट मुझे लगा और मैं हमेशा मक्के की कोई भी रेसिपी बनानी हो तो इसी तरीके से मक्के के दाने निकालती हूँ। तो यह हमने मक्के निकाल लिए उसके दाने। अब जो छोटी सी आलू हमारे पास है उसे भी हमें हल्का बारीक काटना है, बहुत ही फाइन नहीं काटना है, पर रफली ऐसे ही, बहुत मोटा नहीं बहुत पतला नहीं, इस तरीके से हमें कट कर लेना। तो ये देखिए इस तरीके से मैं कट लगा रही हूँ। पहले भी मैंने कॉर्न या मक्के का बहुत सारी रेसिपी शेयर की है, आपने नहीं देखी तो ज़रूर देखिए। बहुत ही अलग-अलग तरीके से मैंने मक्के की नई-नई रेसिपी शेयर की है। तो यहाँ पर मैंने दूसरे बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर लिया और उसके बाद यहाँ पर बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटा हुआ हरी धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालकर इसमें कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। रिमझिम रिमझिम बारिश होती है तो कुछ ना कुछ चटपटा पकौड़े ऐसी ही कोई रेसिपी मिलती है तो बहुत ही अच्छा लगता है और बारिश का मज़ा दुगना हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच गरम मसाला, वन फोर चम्मच हल्दी और साथ में ही लाल मिर्च का पाउडर आधा चम्मच ऐड किया। उसके बाद स्वाद अनुसार हम यहाँ पर नमक ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है इस तरीके से।
और मिलाकर हमें इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट के लिए छोड़ देना है, जिससे कि जो भी सब्जियों में एक्स्ट्रा पानी हो वो निकल जाए। और उसके बाद इसमें हमें एक कप बेसन और एक बड़ा चम्मच यहाँ पर गेहूँ का आटा डालकर अच्छे से हमें सारी चीज़ों को मिला लेना है। और उसके बाद हमें हाथों से अच्छे से मसल देना है, जिससे कि अच्छे से सब्जियों में जो पानी है वो इसमें ऑब्ज़र्व हो जाए। उसी हिसाब से हम आगे पानी की मात्रा इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देख रहे होंगे तो बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत हमें नहीं लग रही है। फिर हल्का सा पानी के छींटे इसमें हम ऐड करेंगे इस तरीके से। तो इसे ऐसे ही हमें मिलाना है, ज़रूरत पड़े तो थोड़ा पानी और भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर दो बार पानी थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिलाया हुआ है। आप लोग कमेंट कीजिए कि आप लोगों को बारिश में कौन सी रेसिपी ज़्यादा खानी पसंद होती है, चटपटा या कुछ और। इस बारे में आप कमेंट कीजिए और कौन सी रेसिपी और मेरे आप Budget Ki Rasoi पर देखना चाहते हैं। और हाँ, आप लोग कहाँ से ये रेसिपी देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट कीजिए, जिससे मैं आप लोगों को दिल से thank you बोल सकूँ यहाँ तक मुझे पहुँचाने के लिए। को अच्छे से गूँथ लेने के बाद हाथों को अच्छे से क्लीन करना है और इस तरह से टिक्की का इसे शेप देना। आप शेप कोई भी दे सकते हैं, यहाँ पर मैं टिक्की का ही शेप दे रही हूँ। आपको जैसे पता है कि मैं ये रेसिपी सुबह ही नाश्ते की जो होती है मेरे घर में बनती है, वही रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। कुछ अलग से टाइम निकाल कर मैं नहीं शूट करती हूँ, तो इसीलिए बहुत ही ज़्यादा समय अपनी वीडियो क्वालिटी को नहीं दे पाती हूँ, इसके लिए सॉरी। यहाँ पर हमने इसे बना लिया टिक्की का शेप देकर। और दूसरे तरीके से अगर आप नहीं टिक्की का शेप देना चाहते हैं तो नॉर्मली जैसे पकौड़े हम तेल में फ्राई करते हैं उसी तरीके से इसे आप फ्राई कर सकते हैं। यहाँ आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ सेलो फ्राई ही करूँगी क्योंकि Budget Ki Rasoi है, तेल वेस्ट नहीं करना है। उतना ही ज़रूरत जितनी हमें तेल की लगे उतना ही हम मैं यहाँ पर यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई कर सकते हैं। मीडियम आंच पर क्रिस्पी होने तक इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। फिर एक एक करके हमें इसे निकाल लेना है टिश्यू पेपर पर, जो एक्स्ट्रा ऑयल हो ये निकल जाए। मैं यहाँ पर राई का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं या तिल का तेल ले सकते हैं, आप जो खाते हो उसको ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने पहली बैच निकाल ली है और दूसरी बैच भी हमें इसी तरीके से ऐड करनी है। पाँच मिनट के लिए एक ही तरफ़ हमें अच्छे से पकाना है। जब एक तरफ़ अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाए तब दूसरी तरफ़ हमें पलट देना है और इसी तरीके से उलट पलट तक कर हमें क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करना है और इसे भी हमें निकाल लेना है। तो बहुत ही जल्द जल्दी जल्दी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। आप चाहें तो रात को ही कुछ तैयारियाँ करके रखें और सुबह बच्चों के टिफ़िन में हो या बड़ों के लिए नाश्ता हो तो आप उन्हें झटपट से बनाकर इसे दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दूसरी बैच भी ऐड कर दी है और सेम तरीके से इसे भी हमें फ्राई कर लेना है। और आप लोगों को कौन कौन सी रेसिपी पसंद है और मुझे अपने चैनल पर कौन सी रेसिपी लानी चाहिए जिससे कि मेरा चैनल जल्दी ग्रोथ करे, प्लीज़ कमेंट कीजिए। और मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगती है कमेंट कीजिए। तो यहाँ पर हमारा नाश्ता दोनों तरीके का बनकर तैयार हो गया है। थोड़ा सा मैं यहाँ पर धनिया से इसे गार्निश कर रही हूँ और साथ में ही इसमें ज़्यादा चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कोई चटनी नहीं, आप टमाटर सॉस के साथ खा सकते हैं। मैं यहाँ पर मिर्ची फ्राई करके रख रही हूँ क्योंकि बिना पकौ, मिर्ची के पकौड़े अधूरे से लग तो इसे आप नारियल की चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ या सॉस के साथ इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ मैं सॉस के साथ इसे सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे पाव के साथ पकौड़े जैसे पाव पकौड़ा होता है, उसके साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ ब्रेड था तो ब्रेड के साथ मैंने अपने बच्चे के लिए इस तरीके से तैयार किए क्योंकि उसे चटनी लगाकर खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं। आपको कैसी रेसिपी लगी प्लीज़ कमेंट करें। फिर मिलते हैं।